ये पॉइंट ऑफ टाइम पे मुझे लगता है मार्केट को आना चाहिए फिर से सत्रह हज़ार बीस, सत्रह हज़ार पच्चीस के लेवल को bank nifty को टेस्ट करना चाहिए एक बार फिर से, क्योंकि यहाँ पे एक अच्छा खासा ब्रेकआउट हमें देखने को मिला था। यहाँ पे आप देखोगे मार्केट ने ब्रेक दिया था, फिर पुल बैक लिया, फिर बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन बनाई होगी ऊपर जाने के लिए। तो मुझे एक्सपेक्टेड है कि मार्केट को यहाँ से फिर पे आना, फिर से आना चाहिए सत्रह हज़ार के लेवल पे यहाँ पे एक बार फिर से। यहाँ पे देखो एक बॉटम आउट करके ऊपर की तरफ मार्केट जा रही है और एक्सपेक्टेशन मुझे ये लगता है कि मार्केट फिर से हायर प्राइसेस की तरफ जाएगी, या तो मिनिमम टू मिनिमम सत्रह हज़ार बीस, सत्रह हज़ार चालीस के लेवल पे मार्केट को आना ही है निफ्टी। यूट्यूब चैनल आपने नहीं SUBSCRIBE किया तो कर लो, क्योंकि बहुत सारे इंपॉर्टेंट और ईजी एडजस्टमेंट strategies मैंने शेयर की है और शेयर करता रहता हूँ रेगुलर बेसिस पे मार्केट के लिए। और टेलीग्राम चैनल भी लिंक मेंशन है डिस्क्रिप्शन पे। देखते हैं bank nifty में क्या चल रहा है। bank nifty में देखो बॉटम करके यहाँ पे नीचे गिरा, तो यहाँ से बॉटम बना के ऊपर की तरफ bank nifty जा रहा है वापस। तो minimum thirty nine eight eighty bank nifty में एक्सपेक्टेड है कि टेस्ट करेगा फिर से एक बार हाइज अपने। तो देखोगे आप यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनाया उसने और स्ट्रक्चर का ब्रेक दे रहा है। अगर मार्केट यहाँ पे फिर से आती है तो यहाँ पे मैं एक लॉन्ग पोजीशन ले सकता हूँ, स्टॉप लॉस रखूँगा इसके नीचे, टारगेट मेरा रहेगा यहीं से फिर से हाई का। और हो सकता है हाई टाइम फ्रेम पे भी देखोगे तो आसपास कोई रेजिस्टेंस ज़्यादा है नहीं bank nifty में भी, देखोगे एकदम खाली क्लियर एरिया है, तो यहाँ से जो मूवमेंट हो सकता है आज चार सौ पाँच सौ पॉइंट की शायद bank nifty पकड़ ले आज। Let's wait and watch. यहाँ पे मुझे थोड़ी एक्सपेक्टेशन है कि यहाँ से घूम के फिर से हम एक ऊपर की तरफ जाएँ। निफ्टी पे अगर आप देखोगे ट्रेंड लाइन अगर हम ड्रॉ करते हैं तो कुछ क्लैरिटी ज़्यादा है नहीं, कोई क्लैरिटी नहीं है निफ्टी में भी। आज गैप अप होके फिर से बहुत नीचे आ गया, बहुत सारे लोगों को ट्रैप कर दिया उसने। मुझे लगता है कि हाई चांसेस है, बहुत ज़्यादा हाई चांसेस है कि सेवेंटी थाउजेंड थर्टी थ्री या सेवेंटी थाउजेंड फोर्टी सेवन ये लेवल तक मार्केट फिर से आएगा निफ्टी में एक बार फिर से। की चीज़ आपको बताता हूँ, आप नोटिस करोगे ये चार्ट में, अगर आप इंट्राडे फाइव मिनट्स के चार्ट में तो आपको समझ में आएगा ये चीज़। बहुत इंपॉर्टेंट स्टडी है। कमेंट सेक्शन में अगर कोई भी इंटरेस्टेड है जानना तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ मुझे क्यों लगता है कि यहाँ पे मार्केट यहाँ पे वापस आएगी और मे भी हो सकता है हायर प्राइसेस फिर से हमें देखने को मिल जाए आज। देखो अब होगा क्या, अब मैं आपको बताता हूँ होगा क्या। जिन ये बड़े मूवमेंट के बाद तो मार्केट डाउन आई डाउन आई, अब क्या होगा, अब यहाँ पे जिसने शॉर्ट पोजीशन बनाई होगी, यहाँ पे निफ्टी ने जिसने शॉर्ट किया होगा, अब देखो मार्केट ने यहाँ पे अब धीरे धीरे ऊपर जा रही है, जिन्होंने यहाँ पे शॉर्ट किया उनके दिल की धड़कनें बढ़, बढ़ रही हैं, ठीक है। ऑलमोस्ट मार्केट उनके स्टॉप लॉस, जिन्होंने यहाँ पे शॉर्ट किया होगा उन्होंने स्टॉप लॉस यहाँ रखा होगा, मैक्स टू मैक्स यहाँ रखा होगा। अब मार्केट इस स्ट्रक्चर को ब्रेक करके जा रही है, तो जिन्होंने शॉर्ट पोजीशन बनाई है धीरे धीरे वो एग्जिट मारेंगे। देखना यहाँ से इसको कहते हैं शॉर्ट कवरिंग। शॉर्ट कवरिंग से मार्केट अब सीधा धीरे धीरे ऊपर आएगी। जिन्होंने यहाँ पे पोजीशन बनाई मूविंग एवरेज के नीचे वो भी ट्रैप हो गए, जिन्होंने यहाँ पोजीशन बनाई वो भी ट्रैप हो गए। तो दो बार ट्राई किया उन्होंने मार्केट को नीचे ले आने का, एक यहाँ पे ट्राई किया, एक यहाँ पे ट्राई किया, तो एक यहाँ पे ट्राई कर चुके हैं, तीनों बार सेम। तो क्या होगा, अब मार्केट ऊपर की तरफ जाएगी। तो दो तीन बार चीज़ें फेल हो जाती है कोई चीज़ करने का, तो मार्केट दूसरी तरफ जाती है। यहाँ से मार्केट आप एक्सपेक्ट कर सकते हो ये लेवल पे, ये लेवल पे मार्केट को जाना है, और हो सकता है हम इस लेवल को भी आज क्रॉस करें। ये ट्रैप करेगा सबको, जिन्होंने कॉल सेल किया ना सुबह आज, जिन्होंने कॉल सेल किया है मार्केट सबको ट्रैप करने के चांसेस ज़्यादा लगते हैं आज।
सिर्फ और सिर्फ ट्रैप, सिर्फ और सिर्फ मार्केट ने ट्रैप किया है। ये मैंने आपको बताया आधे दस मिनट पंद्रह मिनट पहले ही मैंने बताया जब मार्केट यहाँ पे थी कि मार्केट यहाँ पे आएगी, हो सकता है और एक और नया हाई हम बनाए। देखो क्या हुआ, अभी आपने नोटिस किया हुआ क्या, ये पर्टिकुलर कैंडल स्टिक को नोटिस करके देखो हुआ क्या, बड़ी सी कैंडल स्टिक। अब हुआ क्या कि अल्टीमेटली जिन्होंने यहाँ पे सेलिंग पोजीशन बना के रखी थी, जिन्होंने यहाँ पे सेलिंग पोजीशन बना के रखी थी, अब सबने एग्जिट मार दिया, तो बड़ी सी कैंडल स्टिक बन गई, क्योंकि फाइनली सेलर्स थे उन्होंने हार मान ली। ये तो एक साथ जो बहुत सारे लोग एग्जिट मार देते ना अपनी पोजीशन, तो ये एग्जिट गिव अप होता है, ये गिव अप कर दिया बेचने वालों ने। जिन्होंने सेल पोजीशन बना के रखी थी उन्होंने यहाँ पे फाइनली गिव अप किया अपनी पोजीशन, तभी इतनी बड़ी सी कैंडल स्टिक बनी। ठीक है, अब यहाँ से एक्सपेक्टेशन है क्या है, थोड़ी सी नीचे आएंगे तब यहाँ से फिलहाल हम वापस ऊपर की तरफ जाएंगे। बड़ी सी कैंडल स्टिक देखो बायर्स की वजह से नहीं बनी है, बायर्स का कम इसमें रोल है। रोल है जिन्होंने यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन बनाई वो अब एग्जिट मार दी, एक बार आप गिव अप कर रहे हैं उनसे नहीं होता वो है, बहुत ज़्यादा पेनफुल चीज़ है वो भी कि उन्होंने यहाँ शॉर्ट पोजीशन बनाई, फिर यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन बनाई, यहाँ पे बनाई, मार्केट नीचे जा ही नहीं रही है। फिर उसके बाद स्ट्रक्चर एक ब्रेक किया, अब देखो यहाँ से आप गिव अप कर दिया, बड़ी सी कैंडल स्टिक बनी है तो give up, give up from the seller side. अब देखोगे मैंने कोई भी मूविंग एवरेज का कोई भी हेल्प नहीं लिया, मैंने कोई भी इंडिकेटर प्लेस नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ प्राइस देख के कौन कहाँ पे ट्रैप हो रहा है ये चीज़ आपको जानना जरूरी है, कौन ट्रैप हो रहा है और कहाँ पे मार्केट रिवर्स कर सकती है। बढ़िया, आप देखो सुबह से हो क्या हो क्या है, सुबह से मार्केट अप ट्रेंड में चल रही है, एक डाउन से पुश आया, यहाँ पे ट्रैप किया, यहाँ पे देखो जिन्होंने बाय किया था मार्केट ने उसको ट्रैप किया, उसके बाद अब सेल कर रहे हैं जिन्होंने मार्केट उसको ट्रैप कर रहा है। कोई भी इंडिकेटर आपको नहीं बता पाएगा, जब तक आप चार्ट देखना नहीं सीखोगे तब तक आपको नहीं समझ में आएगा। आज कॉल सेलर्स भी ट्रैप हो गए, पुट सेलर्स दोनों ट्रैप हो गए, और मेरे हिसाब से एक फिर से एक नया हाई लगेगा, मार्केट यहाँ पे नहीं रुकेगी, अब यहाँ से हो सकता है और ऊपर की तरफ जाए तो कॉल वाले बेचने वाले फिर से ट्रैप हो जाएंगे। अभी
ये लेवल जो मैंने मार्क करके रखा है, मार्केट का चांसेस है कि हम जाएँ वहाँ तक, और मार्केट वो वाले लेवल को अप्रोच कर रही है अब।
Yes, Nifty can break today's high. हो सकता है हम थोड़ा हाई के ऊपर जाके फिर से रिवर्स मार दें, ठीक है, ये हाई को हम थोड़ा सा ब्रेक करें फिर रिवर्स मार दें, बट नया हाई चांसेस है कि आज निफ्टी बना ले।
बहुत सारी चीज़ें मैं बता नहीं सकता, इट्स वेरी वैल्यूएबल थिंग और बहुत की इन्फॉर्मेशन है।
तो मुझे लगता है कि बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो ये लेवल पे ये सही हाई नहीं बना है, तो मैं मार्केट देखता हूँ ये हाई सही नहीं है। हाई यूजली लगता है ग्यारह बजे के अराउंड, ग्यारह बजे के पहले हाई लग गया है तो ये चांसेस कम है कि ये हाई हो,
नया हाई लगने के चांसेस ज़्यादा है।
और ग्यारह बजे हाई लग के रिवर्स मारता ना, चांसेस ज़्यादा कि हाई रहेगा, बट ग्यारह बजे के पहले पौने ग्यारह के अराउंड ये हाई क्रिएट हुआ है तो ये फॉल्स हाई है, हो सकता है ये फॉल्स हाई हो। सो ये गाइस, जैसा कि आपने देखा मैंने आउटलुक शेयर किया था अपना निफ्टी में, मैं बुलिश था आज की एक्सपायरी में, और आप देख सकते हैं यहाँ पे निफ्टी में मैंने प्लॉट किया था एक अपना लेवल्स कि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था निफ्टी को मिनिमम यहाँ तक आने के लिए, और मुझे एक्सपेक्टेशन थी कि जो आज का हाई लगा था सुबह का, मार्केट उसे ब्रेक करके नया हाई क्रिएट करेगा। और आप देख सकते हैं मार्केट ने बहुत ही ज़बरदस्त मूवमेंट दी। आखिरी के तीन से साढ़े तीन बजे के बीच में मार्केट ने अराउंड डेढ़ सौ पॉइंट का मूवमेंट दे दिया निफ्टी में। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी और आपने कुछ सीखा इससे तो SUBSCRIBE करना मेरे चैनल को। Thank you very much and take care.